नमस्कार, TheHealthcareToday में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे OnlineTreatment की। हालात यह है कि कई सारे वायरल बीमारी पांव पसारते जा रहे हैं, लोग को बाहर जाने का भी एक काफ़ी ज़्यादा एक रिस्क है। ऐसे हालात में एक ऑप्शन निकल के आया कि OnlineTreatment कर सकते हैं, आप डॉक्टर से OnlineConsultation ले सकते हैं। लेकिन एक सवाल उठता है कि यह OnlineConsultation से Treatment किस हद तक संभव है। इसके लिए हमारे साथ हैं DrPraveenGupta, Fortis Hospital के न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हैं। डॉक्टर प्रवीण, आपका स्वागत है TheHealthcareToday में। OnlineTreatment पूरी तरह से चल पड़ा है, लेकिन एक सवाल उठता है कि आप OnlineTreatment किस हद तक कर सकते हैं?
बहुत अच्छा सवाल पूछा है मिश्रा जी ने कि किसका OnlineTreatment बहुत आसान है। जैसे कि हमारा एक पेशेंट है जिसको माइग्रेन की बीमारी है, जो बिहार में रहता है। वो हमसे जब आता है और ओपीडी में मिलता है तब भी हमसे वो सिर्फ बातचीत करता है, क्योंकि हम उसका डायग्नोसिस तो पहले ही कर चुके हैं, इसलिए उसको हर तीन महीने में बिहार से दिल्ली आने की क्या ज़रूरत है। अगर उसे हमसे बातचीत करनी है तो वो वीडियो कॉल पे बातचीत कर सकता है। अगर उसे कोई सूजन दिखाना है, कोई छोटा मोटा रैश दिखाना है तो वो वीडियो में दिखाई देता है। तो ऐसे मरीज़ का इलाज ऑनलाइन बहुत अच्छा और बखूबी होता है और उसके बहुत सारे पैसे बचा सकता है। हमारे पास तो आजकल मेडिसिन भेजने की भी सुविधा है, हम यहाँ से मेडिसिन भी भेज देते हैं उसको। अब एक मरीज़ है जिसको Lakwa लग गया है और उसने कुछ टेस्ट कराया पर उसका डायग्नोसिस नहीं हो पाया। ऐसे मरीज़ के लिए शायद ऑनलाइन इलाज कराना उतना अच्छा नहीं हो, क्योंकि जब डॉक्टर एग्जामिन करेगा कि Lakwa किसी प्रकार का है तो ही तो पता लगा पाएगा क्या है। पर फिर भी डॉक्टर उसकी हिस्ट्री समझ के, उसका जो अभी तक रिपोर्ट हुई है वो जांच करके उसको एक दिशा फिर भी दिखा सकता है कि अगला स्टेप क्या होना चाहिए। इसलिए जिन मरीज़ों को छोटी बीमारी है जो ऑनलाइन आसानी से ठीक हो सकती है, या जो फॉलोअप के मरीज़ हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है। पर अगर आपको बड़ी बीमारी भी है या आप सेकंड ओपिनियन लेना चाहते हैं तो रिपोर्ट शेयर करके सेकंड ओपिनियन ले सकते हैं और डॉक्टर आपको दिशा दिखा सकते हैं।
तो देखा आपने किस तरह से OnlineTreatment किया जा सकता है। यदि आप एडमिट होने की कंडीशन में नहीं है, हॉस्पिटल में भर्ती होने की स्थिति में नहीं है और सिर्फ डॉक्टर से कंसल्टेशन लेना है तो कोई ज़रूरत नहीं कि आप हज़ार किलोमीटर दूर का सफ़र करके एक डॉक्टर से कंसल्टेशन लेने के लिए आइए। आप उस डॉक्टर से उनके हॉस्पिटल में कांटेक्ट करके ऑनलाइन वीडियो कंसल्टेशन ले सकते हैं। अगर वह भी संभव नहीं तो आप चाहें तो TheHealthcareToday से कांटेक्ट करके ऑनलाइन वीडियो कंसल्टेशन ले सकते हैं। यदि डॉक्टर ऑनलाइन वीडियो कंसल्टेशन के बाद अगर उन्हें ज़रूरत लगता है, उन्हें लगता है कि आपको एडमिशन की ज़रूरत है, तो वो आपको प्रिस्क्राइब करेंगे, बताएंगे कि आपको एडमिशन की ज़रूरत है। फिर आप चाहें तो लंबी दूरी सफ़र तय करके हॉस्पिटल आएँ। हम रखें आपका ख्याल।